और भाई लोग यहाँ पर वीडियो शुरू करने से पिले एक छोटा सा डिस्क्लेमर भाई अगर आपको बारिश का आवा जा रहा है या फिर बादल के गरजने का आवा जा रहा है तो प्लीज उसे इग्नॉर कीज़े क्योंकि भाई मॉंबय में चल रही है जोरदार बारिश और इस वीडियो को कम्प्लेट करना है लाइट जाने से पहले है तो लेट्स गिस्टार दोस्तों मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं टैक अन्बॉक्सिंग और आज के वीडियो का टाइटल और थमनेल देखे आपको पता ही चल गयोगा बहुत ही ऐसे हेवी किसम के गैजट के हम अन्बॉक्सिंग करने वाले जो है एक बल्ब और गईज यह रहा वो एक्चुल बल्ब इसके अंदर आपको एक स्पाई कामरा देखने मिलता है तो यही चीज है जो इस पर्टिकलर गैजट को यूनिक बनाती है और इसके पहले मैंने धेल सारे स्पाई कामरा के अन्बॉक्सिंग की है जो बेसिकली आपके चार्जर में फिट होता है या फिर आपके टी शिर्ट के बटन में आप उसे लगा सकते हो और बहुत ही तगड़ी एंगेजमेंट वहाँ पे मुझे मिली मतलब millions of views है लोग comment करके questions पूछते है तो आज तक मुझे पता नहीं चलेगी exactly किस चीज के लिए यार आप लोग इस particular spy cams को use करते हो तो comment करके जरूर बताइए मैं तो बहुत ही जादा excited हूँ जानने के लिए क्या क्या aspects में आप इन gadgets को use करते हो और आज की वीडियो में हम करने वाले इस panoramic camera bulb का unboxing सो यहाँ पे वीडियो को पूरी तरीके से द देखेंगे और जैसे हम इसे unbox करते है सबसे पहले यहाँ पर आपको एक printed letter देखने मिलता है seller की तरफ से कैसे आप इस camera को install करें उसी के साथ नीचे की तरफ यहाँ पर उन्होंने a quick start guide इसका provide किया जिसमें अंदर आपको सारी information देखने मिलती है and finally यहाँ पर आपको देखने प्रोवाइड किया है जिसके साथ आपको screws और LN की भी देखने मिलती है so guys सबसे पहले जो Indian holder है उसके साथ कुछ इस तरीके से बस आपको इसे attach करना है फिर यहाँ पर जो holder है उसमें हम connect करके करते है इसे power on और power on होने पर यहाँ पर आपको red color की LED light भी देखने मिलेगे और light एक बारी यहाँ पर blink भी हो जाती है फिर आपको जाना है इसके application में जो है V380 pro इसके अंदर जाके बस आपको जितने भी सारी wifi credentials वगएरा है सारी चीज़े इंटर करने है फिर आपको scan करना है इस bulb के उपर का QR code और next पर प्रेस करना है और फिर आप देख सकते हूँ यहाँ थोड़े टाइम में जो bulb है वो automatically connect हो जाता है यहाँ पर application के साथ तो यह जो spy camera है या फिर bulb है वो connect हो चुका है बट यहाँ पर application में बढ़ने से पहले हम बात करेंगे इसके build quality की तो यहाँ पर आपको completely plastic build में यह देखने मलता है आगे की तरफ यहाँ पर उन्होंने camera lens प्रो provide किये उसी के साथ यहाँ पर आपको LED light इसमें देखने मलते है तो 3 LED lights उन्होंने इसके अंदर provide किये और plus side में यहाँ पर आपको एक memory card का slot देखने मलता है जिसमें हम insert करेंगे यहाँ पर 32 GB का memory card काफी basic build के साथ आपको यह bulb देखने मलता है तो सबसे पहले यहाँ पर हम application मे आप देख सकते हो यहाँ पर जो footage है वो completely आपको visible हो जाता है जादा lag यहाँ पर महसूस नहीं होगा काफी immediately footage जो है reflect हो जाता है application में और यहाँ पर आप zoom करके देख सकते हो हर एक area जो आपको यहाँ पर specifically monitor करना है तो यहाँ पर हम studio lighting conditions में इसमें video record करेंगे जिसे आप अभी देख सकते हो light conditions में कि कैसी यह low light में perform करता है यहाँ पर आपको video तो बहुत ही अच्छी quality में देखने मिलती है audio भी काफी अच्छी है बट यहाँ पर audio और video sync में आपको देखने नहीं मिलता है थोड़ा सा unsynced है इवन हम लोग ने यहाँ पर memory card में भी इसे try किया तो वहाँ पर इतना बढ़िया तरीके से sync नहीं हो रहा था उसे के साथ यहाँ पर हम test करेंगे इसमें low light video test हाला कि इसके अंदर कोई भी infrared night vision का function उन्होंने provide नहीं किया बढ़ गए जो LED light है उपर की तरफ उसकी help से यह low light video यहाँ पर record करता है तो अभी हम देखेंगे उस particular footage को और यहाँ पर आप जो video recording इसमें देखेंगे यह completely low light में करें हाला कि इस particular camera में आपको कोई भी infrared night vision का function देखने नहीं मिलता है जो built-in 3 LED lights है जो as a bulb work करते है उसमें यह low light में video test करता है and I hope यहाँ जो low light video test है वो भी आपको काफी अच्छी performance दे जहाँ पर आपको video quality and audio quality बट आपकी काफी अच्छी आने चाहिए So guys low light में भी काफी decent इसकी video quality आपको देखने मिलते है बहुत सारे grains आपको visible हो जाएंगे बट जी हाँ guys low light में भी यह particular camera यहाँ पर video काफी अच्छी तरीके से record करता है and but obvious आपने audio भी सुना audio भी बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर record हो जाता है and उसी के साथ यहाँ पर काफी interesting function देखने मिलता है alarms का सुभई alarms तो हर एक smart security camera में आपको देखने मिलते है बट इसमें आपको customizable audio का alarm देखने मिलता है मतलब जबी भी आप इसमें alarm को trigger करते हो आपका customized sound आप उसमें डाल सकते हो और यहाँ पर हम करेंगे इसमें alarm test हिंदुस्तानी भाव style में so guys अभी ह settings करेंगे तो बस यहाँ पर अपको settings में जाना है फिर अपर आपको जाना है alarm settings में इसे मैं यहाँ आप तर्ण आउन किया और इसकी सबसे इची बात यह है कि आप इसका alarm area भी इसमें select कर सकते हो तो आप देख सकते हो यह है area इसमें clear और यहाँ पर मैं detection area इसका trigger करता हूँ तो यह है उसका detection area जहां पर कोई भी movement होने पर यहां पर alarm trigger होगा तो इसे मैं confirm करता हूँ और प्लस इसमें आप alarm sound को customize भी कर सकते हो तो यहां पर हम customize sound इसमें place करेंगे भाई So guys कुछ इस तरीके से बस आपको यहां पर जो button है उसे प्रेस करके रखना है तो अभी हमें इसमें custom sound record करेंगे So guys यहां पर हमने custom sound record किया तो यहां पर मैं confirm पर click करता हूँ और यहां पर जो custom sound है उसे मैं apply करता हो जो directly इसमें apply हो जाता है तो जैसी इसके सामने कोई भी movement होगी यहां पर जो custom sound है वो trigger होगा So guys जैसे आपने देखा बहुत ही तगडी तरीके से यहां पर आप alarms को customize कर सकते हो और बहुत ही जादा मज़ा है उसे customize करने के लिए और आप आपके हिसाब से different different audios उसमें customize कर सकते हो हला कि 10 second की ही audio आप वहां पर record कर सकते हो So guys उस चीज़ को यहां पर आपको ध्यान में रखना है और अगर आपको चाहिए तो आप different different इसके अंदर जो sound से उन्हें भी use कर सकते हो और सबसे interesting बात मतलब आप area select कर सकते हो जहां कहां भी आपको monitor करना है जिस किसी भी area को camera के अंदर उसे आप select कर सकते हो यह मुझा बहुत इंटरेस्टेंग feature लगा इसका एंड उसे के साथ हम बढ़ते हैं इसके application की तरफ So guys यह है उसका application और आप देख सकते हो यहां पर जो camera वो connected है इस device की help से प्लस यहां पर आपको multi cam का भी support उन्होंने provide किया है और यहां पर आपको full frame में भी यहां पर footage देख सकते हो और different चीजें यहां पर आप monitor कर सकते हो इस particular application की help से प्लस यहां पर आपको mic का भी option देखने मिलता है तो directly आप इस mic की help से इसमें command send कर सकते हो तो directly आपके album में जाके save होती है फिर replay का option उन्होंने provide किया है जहां पर आप HD card की help से भी यहां पर replay देख सकते हो कुछ इस तरीके से और इसे आप scroll भी कर सकते हो तो आप देख सकते हो different different footages यहां पर आपको visible हो जाते है जो directly HD card में यहां पर save होते है और plus यहां पर more options में आप देख सकते हो installation किस हिसाब से आप इसे install कर रहे हो top में wall पर mount कर रहे हो सारी चीज़े आपको इसमें आ जाती है display mode में यहां पर आपको कई सारे different different display modes देखने मलते है जिनने आप select कर सकते हो आपके हिसाब से इस फिलाल तो हम इसे panoramic mode में ही यहां पर रखते है उसे के साथ यहां पर inversion का option दिया है तो footage directly यहां पर invert हो जाता है और फिर यहां पर light control का option देखने मलता है तो फिलाल मैंने light को turn on रखा है आप turn off भी कर सकते हो या फिर auto mode में set कर सकते हो जहां पर night में automatically turn on हो जाएगा तो फिलाल हम इसे on mode पर ही रखते है उसे के साथ यहां पर आपको image setting का भी option उन्होंने provide किया है जहां पर black and white हो गया या फिर color image हो गया वो set कर सकते हो तो इसे भी हम auto mode में रखते हैं और फिर यहां पर additional settings में जाते हैं आपको कई सारे different different इसके network settings password वगेरा device lock हर एक चीज इसमें आपको देखने मिलते है प्लस इस device की यहल्प से आप cloud storage का भी option इसमें opt कर सकते हो जहां पर आपको काफी सस्ते price में हो cloud storage offer कर रहे है जहां पर 8 GB का cloud storage आपको मिल रहा है सिर्फ 0.01 dollar में introductory price के offer है 16 GB का आप देख सकते हो 15.03 dollars 12 months के लिए और यहां पर 128 GB का select कर रहे है तो यहां पर 55.99 dollars per year जो काफी तगड़े plans आपको cloud storage में offer कर रहे है तो directly आप footage cloud में store कर सकते हो rather than going for this device या फिर SD card So guys यहां पर application में आपको धेर सारे functionalities देखने मलती है discounted options उन्होंने provide किये और यह जो particular bulb है इसे actually आप bulb नहीं बोल सकते हो bulb कम spy camera जादा है यह security camera भी आप इसे बोल सकते हो जहां पर आपको बहुत सारे functionalities उन्होंने इसमें provide किये उसी के साथ बहुत सारे लोग मुझे पूछेंगे क्या इसमें wifi आपको देखने मलता है इसके अंदर आपको built-in wifi देखने मलता है आप directly wifi के साथ इसे connect कर सकते हो और दुनिया के किसी भी कोने में आप इस particular camera को monitor कर सकते हो यह इस camera की बहुत ही अच्छी बात है और यहां पर अगर मैं बात करूँ इसके की तो यह आपको मिल जाता है approximately 1100 rupees की price में जो बहुत ही तगड़ी pricing है इतने बड़िया features के साथ हालकि इसकी warranty क्या है वो तो मुझे पता नहीं क्यूंकि seller धेर सारे sellers इस particular bulb को यहां पर sellout कर रहे है warranty का मुझे यहां पर आता पता नहीं है कि क्या है क्या नहीं है seller अपने अपने हिसाब से यहां पर warranty प्रोवाइड कर रहे है और अगर किसी को इसे purchase करना है तो link में नीचे description box में देदूंगा वहां पर जाके आप इसे purchase कर दीजिए और अभी तक अगर आपने comment नहीं किया और दोस्तों और एक important बात प्लीज मेरे facebook पेज और instagram पेज भी like किजिए तो दोस्तों मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद